आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के किंग कहलाते shahrukh khan के स्ट्रगल की। shahrukh khan 15 साल के थे जब पिता ताज मोहम्मद का इंतकाल हो गया था। उन्हें कैंसर था। परिवार पर आफत आ पड़ी और यहाँ से शुरू हुआ रोमांस के किंग कहे जाने वाले shahrukh khan का संघर्ष। 2 नवंबर 1965 को जन्मे shahrukh के पिता और उनकी मां के मिलने का हिस्सा भी थोड़ा फिल्मी है। दोनों की शादी हो गई। में बहुत कम लोग यह जानते हैं कि shahrukh khan के पिता ने मेवात से आम चुनाव भी लड़ा था, लेकिन हार गए थे। राजनीति से उनका मन भर गया। गांधी नेहरू परिवार से ताज मोहम्मद की नज़दीकी थी, लेकिन वह बड़े स्वाभिमानी आदमी थे। घर चलाने के लिए ताज मोहम्मद ने दिल्ली के रशियन कल्चर के सामने चाय की दुकान खोली। दुकान चल गई और फिर ताज मोहम्मद ने छोले भटूरे बनाना भी शुरू कर दिया। shahrukh khan तब 8 साल के थे और वह कभी-कभी दुकान पर जाते थे। इस बीच मां फातिमा एक समाज सेवी संगठन में सोशल मजिस्ट्रेट की नौकरी करने लगी। 1984 में पिता की कैंसर से मौत हो गई और 26 से भी कम उम्र में shahrukh khan की मां फातिमा भी चल बसी। shahrukh khan की मां का यह मानना था कि उनका बेटा एक बहुत बड़ा स्टार बनेगा। वह बात सच भी साबित हुई, लेकिन shahrukh की शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचने से पहले ही वह इस दुनिया को अलविदा कह चुकी थी। साल 1991 में बॉलीवुड एक्टर बनने के सपने के साथ दिल्ली से मुंबई आ गए। shahrukh जब मुंबई पहुंचे तो उनके पास रहने के लिए घर नहीं था। कुछ दिनों के लिए shahrukh किन्हीं जान पहचान वालों के घर में रहे। उसके बाद उन्होंने किराए के कमरे में रहना स्टार्ट कर दिया। shahrukh जब मुंबई आए थे तो उन्हें सिर्फ एक्टिंग का ही शौक था। shahrukh ने जब काम तलाशना शुरू किया तो उन्हें बहुत डिमोटिवेशन और नेगेटिविटी का सामना करना पड़ा। shahrukh के 9 फिल्मों में उनके किरदार का नाम राहुल है। अब तक 6 फिल्मों में shahrukh khan ने विलेन की भूमिका निभाई है। उनके करियर में 16 फिल्म में ऐसी है जिसमें उनका किरदार मर जाता है। लोग इस बात पर यकीन न करें, लेकिन यह सच है कि shahrukh khan को आइसक्रीम खाना पसंद नहीं है। बॉलीवुड के बादशाह को घुड़सवारी का फोबिया है। 1994 में shahrukh की फिल्म कभी हाँ कभी ना रिलीज हुई थी। इस फिल्म के लिए उन्हें 25,000 रुपये दिए गए थे। shahrukh khan रोमांटिक फिल्मों के बादशाह बने। दोस्तों, साल 1995 में आई रोमांटिक मूवी दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे shahrukh khan की सबसे सक्सेसफुल फिल्मों में से एक है। इसी फिल्म से shahrukh khan की किंग ऑफ रोमांस की इमेज क्रिएट हुई। shahrukh khan का नाम आज इंडिया के रिच एक्टर्स की लिस्ट में टॉप पर है। एक मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं। बचपन उन्होंने काफ़ी आर्थिक तंगी का सामना करते हुए गुजारा करते हैं, लेकिन आज shahrukh khan का मुंबई में मन्नत नाम का एक आलीशान बंगला है जिसकी कीमत 50 करोड़ है।